वेल, दोस्तों साइकिल्स तो मैं आपको काफ़ी सारी बता चुका हूँ ऑलरेडी बट you know एक और चीज़ की हमें काफ़ी ज़रूरत होती है साइकिल्स में that is bicycle lights so yes in today's video मैं आपको top five best bicycle lights बताने वाला हूँ, जो कि तीन सौ रुपए से लेकर के हज़ार रुपए तक की रेंज में आपको देखने को मिल जाती हैं। पाँचों ही लाइट्स अपने आप में बेस्ट हैं तो एक एक करके मैं आपको सभी के बारे में बताऊँगा। और हाँ सभी की बेस्ट बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से जाके आप इन लाइट्स को परचेस कर सकते हो। अगर आप ETetra Hub पर नए हो then hit that subscribe button बगल वाले बेल आइकन को दबा दो। बाकी गाइस चलिए let's get started इस वीडियो में सबसे पहले जो Bicycle light आती है, ये आपको ये वाली देखने को मिल जाती है। वैसे जो पाँचों लाइट्स हैं वो लिनिस्ट की तरफ़ से आती है। सबसे पहली जो लाइट है, ये एक सिंपल से लुक में आपको देखने को मिलेगी, बट विद horn मिल जाती है एंड काफ़ी ज़्यादा कम प्राइस में आती है। बॉक्स के अंदर आपको ये लाइट विद horn देखने को मिलती है। इस लाइट में आपको तीन मोड्स देखने को मिलते हैं, एक नॉर्मल, एक लो बीम वाला एंड एक ब्लिंकिंग मोड मिलता है। बाकी horn मिल जाता है जिसकी साउंड काफ़ी ठीक है। ये जो लाइट है एक बेल्ट के साथ आती है जो कि आपको हैंडल में जस्ट लगा के अटैच कर देना है एंड ये लाइट इजीली इंस्टॉल हो जाती है, जो कि मेरे को काफी ज्यादा सही लगा। सेम थिंग horn के साथ है, इसमें भी आपको स्ट्रैप मिलता है जिसके थ्रू आप इसको हैंडल में लगा सकते हो। बाकी लाइटिंग की बात करूँ तो क्योंकि इसका प्राइस तीन सौ अस्सी रुपए के आसपास है, सो इस बजट के हिसाब से काफी ज्यादा ठीक लाइट देती है ये। अराउंड बीस फुट तक दूरी तक देती है, बट इतनी ज्यादा ब्राइट नहीं है, बट प्राइस भी कम है तो उस हिसाब से ठीक है। एंड हाँ, build quality भी इस लाइट की मेरे को काफी ठीक लगी। अगली जो लाइट आती है ना गाइज, ये आपको ये वाली देखने को मिल जाती है। काफी ज्यादा कॉम्पैक्ट डिजाइन में आती है, आप चाहो तो इसको अपने हेलमेट में भी लगा सकते हो। बाकी यार चार्जिंग पोर्ट तो आपको सभी लाइट्स में मिलेगा, सारी लाइट्स रिचार्जेबल हैं एंड सभी के साथ आपको चार्जिंग केबल भी देखने को मिल जाती है। बात करूं इस लाइट की तो इसमें आपको horn देखने को नहीं मिलता, सेम आपको स्ट्रैप मिल जाता है जो कि आपको लगा देना है अपने हैंडल में। एंड लाइटिंग मोड्स की बात करूं तो यहाँ पर आपको चार तरह के लाइटिंग मोड्स मिलते हैं, जिसमें एक फुल ब्राइटनेस वाला है एंड काफी ज्यादा दूर तक जाता है, अराउंड अट्ठारह से बीस फुट दूरी तक ये काफी इजीली डिस्टेंस कवर कर लेती है। एंड इसकी जो ब्राइटनेस है पहले वाली से ज्यादा है। जो चार मोड्स हैं उनमें फर्स्ट वाले में ये सबसे ज्यादा ब्राइट रहती है, सेकंड मोड में थोड़ी ब्राइटनेस कम हो जाएगी, थर्ड में और भी कम हो जाएगी। एंड जो फोर्थ मोड है वो ब्लिंकिंग मोड है जो कि काफी अच्छे से काम करता है, नाइट में काफी विजिबल है। बाकी ब्लिंकिंग मोड में आपको ऑरेंज कलर के दो छोटी छोटी लाइट्स भी इसमें देखने को मिल जाती है। इसका जो प्राइस है guys five to six hundred rupees है, फ्लक्चुएट होता रहता है। Five hundred to six hundred rupees के हिसाब से ये वाली लाइट भी मेरे को काफी ठीक लगी in comparison to first one, because इसमें ब्राइटनेस एंड बिल्ड काफी अच्छा है। आप इसको पोर्टेबली अपने हेलमेट पे या और कहीं इजीली फिट कर सकते हो। गाइज एट नंबर थ्री पे जो लाइट है ये आपको बैक एंड फ्रंट दोनों लाइट एक साथ मिल जाती है। बॉक्स के अंदर आपको back light, front light and rechargeable cables मिलती है। बाकी लाइट की बात करूं तो बाकी जो दो थी पहले वाली उनसे इसकी जो ब्राइटनेस है काफी ठीक है, डिस्टेंस भी काफी अच्छा खासा कवर कर लेती है। इसमें आपको टोटल चार मोड्स देखने को मिलते हैं। पहला मोड नॉर्मल मोड है जिसमें ये जिसमें ये ओवरऑल रहती है। सेकंड मोड में थोड़ी कम ब्राइटनेस है।
थर्ड मोड ब्लिंकिंग मोड है इसका, ये मोड भी काफी अच्छे से काम करता है। एंड जो फोर्थ मोड है उसमें ब्लिंकिंग थोड़ी स्लो हो जाती है, या उसको आप ब्रीदिंग मोड भी कह सकते हो, डिपेंड ऑन you. बाकी इसमें साथ में आपको एक स्ट्रैप भी मिलता है, अगर ये आपके हैंडल में फिट नहीं होती तो आप इसके अंदर इस स्ट्रैप को लगा के कनेक्ट कर सकते हो। बाकी साथ में आपको जो रेड लाइट मिलती है, इसमें भी आपको चार मोड्स मिलते हैं। पहला नॉर्मल मोड है जिसपे ये रहती है, सेकंड मोड में ये रनिंग स्पीड में आ जाती है, थर्ड मोड इसका ब्लिंकिंग मोड है एंड फोर्थ वाला भी ब्लिंकिंग टाइप का ही है। बट आप चाहो तो इसको फ्रंट में भी लगा सकते हो एंड बैक में भी लगा सकते हो। बाकी ये वाली लाइट भी काफी ड्यूरेबल है एंड इसकी जो ब्राइटनेस है सेम है एग्जैक्टली जो सेकंड वाली थी उसकी ही तरह, बट थोड़ी सी ब्रॉड है, रोड पे काफी ज्यादा फैलती है। प्राइस की बात करूं तो ये वाली जो लाइट है बैक एंड फ्रंट दोनों कॉम्बिनेशन के साथ आपको एट हंड्रेड एट्टी रुपीज में देखने को मिलती है ऑन Amazon. बाकी यार देखो प्राइस इन लाइट्स का बिल्कुल भी फिक्स नहीं है, मैं आपको एक एवरेज प्राइस बता रहा हूँ, ये चेंज हो सकता है, बट यस इस प्राइस रेंज में ठीक है, आप इस वाले को भी ले सकते हो अगर आपको बैक एंड फ्रंट चाहिए। और हाँ ये वाटर रेसिस्टेंस भी आती है। गाइस जो फोर्थ वन है ये मेरी काफी ज्यादा फेवरेट लाइट है एंड मेरे को सबसे ज्यादा बेस्ट यही वाली लगती है। गाइस ये वाली जो लाइट है Speedometer वाली लाइट है, इसमें आपको एक लाइट देखने को मिल जाती है, साथ में आपको Speedometer देखने को मिलता है एंड साथ में आपको डिटैचेबल horn भी देखने को मिल जाता है। बाकी साथ में दो गमी स्ट्रैप्स हैं जो कि आपकी Speedometer को सेट करने में आपकी हेल्प करेंगे। बाकी लाइट की बात करूं तो आपको इस बटन को जस्ट होल्ड करना है एंड ये चालू हो जाएगी। एंड ये वाली काफी ज्यादा वार्म ब्राइट लुक में आती है, लाइक बाकी जो लाइट थी वो कूल ब्राइट थी, ये थोड़ी वार्म आती है एंड इसकी ब्राइटनेस भी ओवरऑल बाकी तीन से मेरे को काफी सही लगी। इसमें आपको चार मोड्स मिलते हैं, एक नॉर्मल वाला, एक आपको कम ब्राइटनेस वाला देखने को मिल जाता है, third one is blinking mode जहां पे ये जो येलो कलर की लाइट्स हैं ये भी चालू हो जाती है। मेनली ये जो मोड है विंटर में ज्यादा काम आता है because winter में फॉग रहता है। एंड जो फोर्थ वन है ये टोटली विंटर वाला मोड है, जब भी फॉग रहता है तो ये येलो कलर वाला है, इसमें आपको विंटर में काफी आसानी होती है रोड को देखने में। बाकी Speedometer की बात करूं तो आपको सिंपली इस लाइट को अटैच करने के बाद Speedometer की इस केबल को इससे कनेक्ट करना है। बाकी इसके साथ में आपको ये मैग्नेट देखने को मिलती है, इस मैग्नेट को आपको अपनी साइकिल की रिम में अटैच कर देना है। अटैच करते ही ये Speedometer चालू हो जाएगा एंड अटैच करने के लिए आपको यहाँ पे गमी स्ट्रैप्स दिए हुए हैं, इनको आपको Speedometer को सेट करने में काफी हेल्प होगी। बाकी यस मेरा जो ओवरऑल एक्सपीरियंस है इस लाइट को लेके काफी ज्यादा सही है because यहाँ पे Speedometer मिल जाता है तो आप ट्रैक कर सकते हो अपनी साइकिलिंग को। एंड साथ में ये प्लस माइनस मोड मिलते हैं जिसमें आप अलग अलग सेटिंग्स इसमें कर सकते हो। बाकी साथ में आपको horn भी मिलता है, मतलब थ्री इन वन लाइट है, सारे काम हो जाते हैं। प्राइस भी इसका ज्यादा नहीं है, नाइन हंड्रेड नाइनटी रुपीज की है, यानी वन थाउजेंड रुपीज के आसपास है। सो यस वन थाउजेंड रुपीज में ये फार बेटर है जो इससे पहले मैंने आपको बताई उसके अकॉर्डिंग। बाकी backlight की बात करूं तो backlight आप इसके साथ अलग से ले सकते हो, सौ दो सौ रुपए में आ जाती है वो लिनिस्ट वाली, तो आपका पूरा सेटअप हो जाता है। बाकी मेरी रिकमेंडेशन है अगर आप हजार रुपए स्पेंड कर रहे हो then इस वाली को जरूर चेकआउट करना, काफी सही लाइट है। अभी गाइस फाइनल वाली आ जाती है जो कि अगेन लिनिस्ट की ही आती है। गाइस ये वाली इन सभी में सबसे ज्यादा ब्राइटर लाइट है। बॉक्स के अंदर आपको लाइट विद डिटैचेबल horn देखने को मिल जाता है। इसका horn भी सेम पिछली वाली लाइट की तरह ही है, आपको पांच सात अलग अलग तरह की साउंड मिलेगी उस horn में। एंड horn की जो क्वालिटी है वो दोनों की सेम है, दोनों में लगभग लगभग सेम ही आवाज आती है।
बात करूँ इस वाले लाइट की तो इसमें आपको भर भर के मोड्स मिलते हैं एंड ये काफ़ी ब्राइट भी है बाकियों से एंड इसकी लाइट भी काफ़ी ब्रॉड है। इसमें फ़र्स्ट मोड है सिंगल लाइट वाला, जो कि आप राइट वाली लाइट चला सकते हो। सेकंड मोड में आप लेफ़्ट वाली लाइट चला पाओगे। थर्ड मोड में ये दोनों लाइट्स ऑन हो जाती है एंड आपकी ब्राइटनेस काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। तो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो ब्राइटनेस को। बाकी थर्ड मोड में ये ब्लिंकिंग मोड में आ जाती है एंड फोर्थ मोड भी इसका ब्लिंकिंग मोड ही है एंड जो फाइनल है उसमें ये बंद हो जाती है। ओवरऑल बात करो इस लाइट की तो अगर आपको एक completely full bright LED light चाहिए विद हैवी build quality तो आप इस वाले को भी चेकआउट कर सकते हो। इसमें आपको साथ में horn भी मिलता है। इस वाले का जो प्राइस है, वो भी सेम नाइन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास है। अंडर वन थाउज़ेंड ही है। बाकी ओवरऑल बात करूँ मैं पाँचों में से कौन सी लाइट बेस्ट है तो आपके budget के हिसाब से अगर देखो आपका budget पाँच सौ रुपए है एंड आपको एक ऐसी लाइट चाहिए जिसमें आपको horn भी मिल जाए साथ में तो आप साढ़े तीन सौ रुपए के आसपास आने वाली ये वाली लाइट ले सकते हो लिनिस्ट की। बट ये इतनी ज़्यादा ब्राइट नहीं है, एक नॉर्मल आपको एक्सपीरियंस देती है। इसके बाद अगर आपका प्राइस पाँच सौ रुपये है एंड आप सौ पचास रुपए एक्स्ट्रा डाल सकते हो देन आप लिनिस्ट की ये वाली ले सकते हो, जो मैं काफ़ी ज़्यादा हद तक रिकमेंड करता हूँ आपको। अगर आपको एक पोर्टेबिलिटी के हिसाब से छोटी सी लाइट चाहिए लाइक आप टॉर्च की तरह भी इसको काम में ले सकते हो। ये वाली पिछली वाली से काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है एंड वैल्यू फॉर मनी है। बाकी अगर आपका प्राइस 800 से हज़ार रुपए है तो देखो यहाँ पे तीन ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है जिसमें आपको horn नहीं मिलता एंड backlight मिल जाती है। तो आप backlight and front light दोनों को यूज़ ले सकते हो। बाकी अगर आपको horn भी चाहिए देन आप जो लास्ट वाली मैंने बताई वो ले सकते हो, उसकी ब्राइटनेस भी काफ़ी अच्छी है एंड आपको साथ में horn भी देखने को मिल जाता है। बट अगर आपको एक ऑलराउंडर लाइट चाहिए देन आप Speedometer वाली ले सकते हो, जिसमें आपको Speedometer भी मिलेगा, चार पाँच अलग अलग तरह के मोड्स मिलते हैं, आपको फॉग लाइट भी मिलती है एंड उसके अलावा आपको horn भी देखने को मिल जाता है। तो वो एक ऑल इन वन ऑप्शन है। अब यह डिसाइड आपको करना है पाँचों में से आपके लिए कौन सी बेस्ट है। बाकी कैसी लगी ये वीडियो बताना नीचे कमेंट्स में। अगर आप चाहते हो मैं इसी तरह की वीडियोस और लेके आता रहूँ देन सपोर्ट करो। बाकी सभी bicycle lights का बेस्ट बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जाके आप चेकआउट कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आप लोगों से जल्दी किसी नई वीडियो में, किसी नए टॉपिक के साथ में।